हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का sachikirasoi में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटे नाश्ते की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही कम समय में। तो आपको अगर चटपटा खाने का मन करे तो आप इस नाश्ते को बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इस नाश्ते को। तो नाश्ता बनाने के लिए हम ले लेंगे लगभग एक कटोरी गेहूँ का आटा और हम ले लेंगे लगभग तीन से चार चम्मच इसमें सूजी। तो सूजी बारीक वाली है फ्रेंड्स, और हम डाल देते हैं इसी में। हमें गेहूँ के आटे में ही सूजी भी मिक्स कर देना है। और हम डाल देंगे लगभग दो से तीन पिंच इसमें नमक। तो नमक ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा डालना है। और हमने डाल दिया है लगभग एक पिंच हल्दी पाउडर और लगभग आधी छोटी चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है इसमें। और हम इसको चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से, ताकि नमक, हल्दी और मिर्च बढ़िया मिक्स हो जाए। उसके बाद हम लगभग दो चम्मच डाल देंगे इसमें रिफाइंड ऑयल। तो ऑयल डालने से फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बनेगा नाश्ता। और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो लगा लेंगे। तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट इसका डो नहीं लगाना फ्रेंड्स। और हम रख देते हैं इसको साइड में। और हमने रख दिया है गैस पर फ्राई पैन और हम डालेंगे इसमें लगभग दो चम्मच सरसों का तेल। तो तेल गरम हो गया है और हमने लगा दिया है इसमें लगभग आधा चम्मच जीरे का तड़का। तो जीरा बढ़िया चटकने लग गया है और अब हम डाल देते हैं इसमें प्याज, अदरक और हरी मिर्च बारीक काटते हुए लगभग एक मीडियम साइज़ की प्याज और दो से तीन हरी मिर्च फ्रेंड्स, और थोड़ी सी अदरक को ग्रेट करते हुए हमने इसको डाल दिया है। तो प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसको भूनना नहीं है, बस हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम डाल देते हैं इसी में लगभग दो मीडियम साइज़ की आलू। तो आलू को उबाल कर और इसको हम मैश कर लिया है फ्रेंड्स और हम डाल देते हैं इसमें। डालते हुए इसको थोड़ा सा चलाते हुए पहले हम मिक्स कर लेते हैं इसी तरह। और अब हम डाल देते हैं इसमें कुछ मसाले। तो मसालों में हमने डाल दिया है लगभग आधी छोटी चम्मच इसमें हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हमने डाल दिया है सूखी धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच डाल दिया है फ्रेंड्स यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। तो इसमें हमने हरी मिर्च भी डाली है, तो ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर नहीं है। और आधा चम्मच ही डाल दिया है यहाँ पर गरम मसाला। और हम डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पर भी नमक का ध्यान रखना है क्योंकि हमने आटे में भी थोड़ा सा नमक डाला है। और हम इसको बढ़िया से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे हम चलाते हुए बढ़िया पका लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं बढ़िया से ये पक चुकी है। और हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम, हमने जो आटे का डो लगा रखा था इसकी हम लोई निकाल लेते हैं।
तो यहाँ पर ध्यान देना फ्रेंड्स, जैसे हम रोटी बनाते हैं सेम उसी तरह हमें इसकी लोई निकालनी है, जितनी बड़ी हम रोटी बनाते हैं। तो बहुत ज़्यादा कई रोटियां भी कई कोई बड़ी बनाता है कोई छोटी बनाता है, तो बहुत ज़्यादा बड़ी साइज़ की नहीं, पूड़ी से थोड़ा बड़ी होनी चाहिए, इतना हमें लोई लेना है। और हम लगा लेते हैं इसमें मैदा। तो इसमें मैदा लगाते हुए आप बेलेंगे तो बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनेगा, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल क्रिस्पी। तो इस तरह से हमने इसमें गेहूं का आटा ना लगाते हुए मैदा लगाते हुए इसको बढ़िया से इसकी रोटी बना ली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटी को हमने थोड़ी सी लंबाई देते हुए बनाई है, गोल नहीं बनाई है, लंबी बनाई है रोटी। और हमने जो आलू का मिक्सचर बना रखा है इसके ऊपर हम लगा देते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको बीच में ही रखा है आलू को, और हम इसको एक तरफ से कवर कर देते हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर पानी लगा देंगे ताकि ये फ्राई करते समय खुले ना। तो एक साइड से हम इसी तरह रखते हुए बढ़िया इसको कवर करते हुए पानी लगा दिया हमने। और इसको फिर हम एक साइड से हल्का सा मोड़ देते हैं। उसके बाद हम दूसरे साइड से भी इसको बढ़िया कवर कर देते हैं मोड़ते हुए इसी तरह। तो हमें उठाते हुए एक दूसरे के ऊपर इसी तरह से चिपका देना है ताकि ये खुले ना। और एक तरफ से उठाते हुए फ्रेंड्स हमें इसे रोल कर देना है। तो इस तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बनेगा बिल्कुल। और इसी तरह हमने इसको रोल कर दिया है। तो रोल करते हुए हमने इसको बना लिया है बढ़िया। और अब इसको हल्का सा हाथों से इसी तरह हम इसको थोड़ा रोल कर देंगे। आप देख सकते हैं साइज पहले से थोड़ा बढ़ गया है। और बीच में से हम इसको उंगली की सहायता से प्रेस कर देंगे। और इसको इसी तरह मोड़ते हुए हम इसके ऊपर कट लगाएंगे। तो हमें इसको बीच से काटना है, तो काट कर बिल्कुल अलग नहीं करना है फ्रेंड्स। यहाँ पर हल्का सा इसमें कट लगा देना है। इससे एक एक लेयर आपको दिखेगी बहुत ही बढ़िया। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बिल्कुल परफेक्ट ये बना है। और हल्का सा हम और कट लगा देते हैं। तो यहाँ पर एक एक लेयर दिख रही है बहुत ही बढ़िया बिल्कुल। और इसी तरीके से हमें सारे पीस बना लेने हैं। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया बिल्कुल परफेक्ट बना है ये। तो सारे पीस हमें बना लेने हैं इसी तरह। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने लगभग इसमें चार पीस बनाए हैं अभी। तो आपको जितना खाना है फ्रेंड्स, जितना फ्राई करना है आप उतना बना सकते हैं। और बनाकर इसे आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। जब आपका खाने का मन करे आप फ्राई करके इसे खा सकते हैं। तो हमने इसी तरह से इसके ऊपर थोड़ा सा कलौंजी और सफ़ेद तिल लगा दिया है, इससे देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। और इसको साइड में रखते हुए हम रख देते हैं ये मिक्सिंग बाउल। और हम डालेंगे इसमें लगभग दो से तीन चम्मच मैदा।
आप चाहें तो यहाँ पर चावल का आटा या गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। और हमने डाल दिया है इसमें बहुत थोड़ा सा नमक, एक पिंच से भी कम ही नमक डाला है क्योंकि हमने आटे और जो आलू का मिक्सचर बनाया है उसमें भी नमक डाला है। और हमने डाल दिया है लगभग एक पिंच इसमें हल्दी पाउडर और वही कलौंजी और सफ़ेद तिल डालते हुए हमने इसमें पानी डाल दिया है। और पानी डालकर इसको बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करना है और बहुत ज़्यादा इसमें पानी भी नहीं डालना है। तो थिकनेस आप देख सकते हैं। और हमने इसको साइड में रखते हुए फ्राई पैन फिर से गैस पर रख दिया है और तेल को बिल्कुल मीडियम गरम कर लेना है। उसके बाद हम एक एक पीस लेते हुए जो हमने घोल बना रखा है मैदे का उसमें डालकर और निकालते हुए डाल देते हैं तेल में। तो यहाँ पर हमने सारे पीसेस इसमें डाल दिए हैं, लगभग हमने छः पीस बनाए हैं। तो इसी तरह डालते हुए इसको हम एक साइड हल्का सा बढ़िया फ्राई होने देते हैं। उसके बाद हम पलटते हुए इसे दूसरी साइड भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया कलर आया है इसमें। तो इसको हम पलट देते हैं, दूसरी साइड भी इसको फ्राई कर लेते हैं पलटते हुए। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बिल्कुल क्रिस्पी ये फ्राई हो गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो इसी तरह हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया, सच में जितना ये देखने में लग रहा है फ्रेंड्स, सच में खाने में उतना चटपटा है ये नाश्ता। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, सच में बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बना है ये नाश्ता। तो आप भी ज़रूर बनाएं इस नाश्ते को और कभी भी आप इसको बनाकर खा सकते हैं सॉस के साथ, चटनी के साथ या सुबह शाम की चाय हो। तो कैसी लगी मेरी ये नाश्ते की रेसिपी फ्रेंड्स, कमेंट ज़रूर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.